जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग mps infotechnics, जिसे visesh infotechnics लिमिटेड के नाम से भी जाना जाता है, इस कंपनी के बारे में बात करेंगे। आज इस कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं और यह रिजल्ट बेहद दिल खुश करने वाला रहा है। कंपनी ने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में जो आंकड़े प्रदर्शित किए हैं उसके मुताबिक कंपनी काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रही है और कहीं ना कहीं इसी आंकड़े को लेकर आज इसके शेयर प्राइस में काफ़ी तेज़ी देखने को मिली। वैसे तो mps infotechnics लिमिटेड कंपनी का शेयर प्राइस काफ़ी तेज़ी से पिछले कई दिनों से ऊपर की तरफ जा रहा है, लेकिन आज जिस तरह से मार्केट नीचे की तरफ लुढ़का है उसके बावजूद इसके शेयर प्राइस में जो उछाल देखने को मिली है वो कहीं ना कहीं इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट को लेकर मिल, देखने को मिली है। और जिस तरह से कंपनी ने आंकड़े प्रदर्शित किए हैं, ऐसा लगता है कि इसको देखते हुए कंपनी का शेयर प्राइस आगे भी इसमें तेजी बने रहने की उम्मीद है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला आपके लिए, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, visesh infotechnics लिमिटेड, इसे आप visesh infotechnics कर लीजिए या mps infotechnics कर लीजिए, दोनों का नाम और काम दोनों का एक है। काम कंपनी करती है आईटी सॉल्यूशंस और प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करने का काम करती है। कंपनी का मार्केट कैप है एक हज़ार सात सौ दस करोड़ रुपया। जिस कंपनी का मार्केट कैप एक हज़ार सात सौ दस करोड़ है उसे पेनी स्टॉक तो बिल्कुल नहीं कह सकते हैं। हाँ, इसको स्मॉल कैप या स्मॉल कैप स्टॉक में कंसिडर किया जा सकता है। कंपनी का शेयर प्राइस है अभी एक रुपये पचास पैसा। अब रिटर्न्स की बात करें दोस्तों तो कंपनी ने एक माह में दो दो सौ तैंतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है, सिर्फ एक माह में। वहीं अगर एक दिन के रिटर्न्स की बात करें तो एक दिन में कंपनी ने तीन पॉइंट चार पाँच परसेंट का रिटर्न दिया है। अर्थात आज जबकि निफ्टी टूट के सत्रह हज़ार एक सौ पर आ गया है, उसके बावजूद इसके शेयर प्राइस में तीन पॉइंट चार पाँच परसेंट का उछाल देखने को मिला है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है आज चौबीस जनवरी को और उसमें कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स जारी किए हैं। अब कंपनी ने क्वार्टर थ्री के जो रिजल्ट जारी किए हैं हम लोग उस पर बात करते हैं। आइए देखिए, कंपनी ने जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं उसमें कंपनी ने बताया है कि कंपनी का रेवेन्यू तिरानवे पॉइंट छः जीरो लाख हो गया है, जो कि क्वार्टर टू में सिर्फ तेरह पॉइंट चार पाँच लाख था। मतलब तीन माह में कंपनी का इनकम तेरह लाख से बढ़कर तिरानवे लाख हो गया है। सोचिए कंपनी कितनी तेज़ी से अपने आप को ग्रो कर रही है। अगर ईयरली बेसिस पर बात करें तो साल भर पहले क्वार्टर थ्री का जब रिजल्ट आया था उस समय इसका रेवेन्यू सिर्फ नौ पॉइंट जीरो छः लाख था। साल भर में कंपनी का रेवेन्यू नौ लाख से बढ़कर तिरानवे लाख हो गया है, मतलब अमेजिंग है। अब बात करते हैं पीएटी, इसे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कहते हैं, जो टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है। तो ये जो प्रॉफिट हुआ है कंपनी को प्रॉफिट नहीं हुआ, इसमें कंपनी अभी भी लॉस में है, लेकिन लॉस कम हुआ है। क्वार्टर टू में कंपनी को एक, के जो एक सौ उनतीस पॉइंट चार छः का लॉस हुआ था, वही क्वार्टर थ्री में कंपनी को लॉस कम होकर तैंतालीस पॉइंट दो नौ लाख रह गया, यार यानी कि लॉस कम हुआ है। अगर ईयरली बेसिस पर बात करें तो साल भर पहले कंपनी को एक सौ बत्तीस पॉइंट नौ दो लाख का जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में घाटा हुआ था वो कम हो गया, तैंतालीस पॉइंट दो नौ लाख हो गया है। कह सकते हैं कंपनी धीरे धीरे अगले जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आएगा हो सकता है उसमें ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री हो जाए। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो यह भी बढ़ा है। देखिए क्वार्टर थ्री में zero point zero one percent और जबकि क्वार्टर टू में अर्निंग पर शेयर सिर्फ जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट था और साल भर पहले जीरो पॉइंट जीरो फोर परसेंट था। अब देखिए यह जो है ना दशमलव के बाद एक है, दशमलव के बाद तीन है, तो ये मत समझिएगा कि तीन है तो ये ज़्यादा है, चार है तो ज़्यादा है। दशमलव के बाद तीन है, दशमलव के बाद चार है, तो इसलिए दशमलव के बाद जब वो अंक है ज़्यादा बड़ा तो वो छोटा है। मतलब आसान भाषा में आप ये समझिए कि अर्निंग पर शेयर बढ़ा है। वहीं अगर एक्सपेंसेस की बात करें तो कंपनी ने क्वार्टर थ्री में एक सौ अड़तालीस पॉइंट एक लाख का खर्च किया है और क्वार्टर टू में कंपनी ने एक सौ चौवन पॉइंट दो एक लाख का खर्च किया था। अब आप समझिए, क्वार्टर टू में कंपनी को इनकम कितना हुआ था, सिर्फ तेरह लाख और खर्च किया था एक सौ चौवन लाख। अब क्वार्टर थ्री में देखिए, इसको इनकम हुआ है तिरानवे लाख और खर्च किया है एक सौ अड़तालीस लाख। मतलब एक तो खर्च कम हुआ है क्वार्टर थ्री से क्वार्टर टू में, कंपनी ने अपने एक्सपेंसेस को कम किया है और इनकम भी बढ़ा है। दोनों चीज़ आप मिलाकर देखिए ठीक हुआ है, मतलब बेहतर हुआ है पहले से। तो ओवरऑल आंकड़े कंपनी के बेहतर हुए हैं क्वार्टर थ्री में और इसी आंकड़े को लेकर कंपनी के शेयर प्राइस में जो तेज़ी देखने को हमें मिल रही है, आगे भी ऐसे ही तेज़ी देखने को मिलती रहेगी। इसका जो कल का टारगेट है वो है एक रुपये पचहत्तर पैसा, कल इसका शेयर प्राइस जा सकता है। देखिए, कंपनी आईटी सेक्टर से जुड़ी हुई है तो इसका फ्यूचर काफ़ी ब्राइट है, इसमें कोई शक नहीं है। आप प्रयास करते रहिए, अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर नहीं है तो एएमओ ऑर्डर में इसको लगा के रखिए, शेयर इस कंपनी का मिल जाएगा। बाकी उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है या आप कुछ नया जानना चाहते हैं तो उस कमेंट करके पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद, शुक्रिया।